नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका डीवी नियूज में 88 के केसला ब्लॉग के सरकारी स्कूल के विज्ञान की टीचर राजेस पाराशर की और से कोई-19 से बचने के लिए लोगों को जन जागरूप कर निशुर को प्रिकॉशन डोस लगवाने की अपील को करते हुए देखा जा रहा है जिहां आपको बता दें केसला ब्लॉग के सरकारी स्कूल के विज्ञान की टीचर राजेस पाराशर जो की सभी लोगों को कोई-19 से बचने के लिए मुफ्त में प्रिकॉशन डोस लगवाने के लिए अपील करते हुए नजर आ रहे हैं जहां पर राजेस पाराशर ने बताया कि अब मुफ्त प्रिकॉशन डोस के लिए स्रिफ दो ही हफते बागी है आजादी के अमरत महुशन सब के अंतरगत निशुल को प्रिकॉशन डोस 30 सितंबर तक चलाए जाने वाला अभ्यान अब स्रिफ कुछी दिनों का है मद्र प्रदेश में लगवग लग चुकी प्रिकॉशन डोस की संख्या 1.80.000 से कुछ अधिक है जबकि मुख्य वैक्सीन की लगवग 12 करोड डोस प्रदेश में लगाई जा चुकी है और इसी को देखते हुए कारिक्रम में आम लोगों को प्रकॉशन डोस लगवाने की अपील की जा रही है पारासर ग्रामीन और श्टहरी छेत्रों में लोग से कोविड वैक्सीन लगवाने के लिए प्रदर्शनी के माध्यम से लोगों को जन जागरुक करते हुए देखे जा रहे हैं इसके साथ ही कलेक्टर नीरज कुमास सिंग्ग वा जिला पंचाय सीओ मनूज सरीयाम के मार्ग दर्शन में जागरुकता कारिक्रम शहर सहिख ग्रामिर इलाकों में चल रहे हैं राजस पारशन ने इस जन जागरुकता अभियान के तहट सभी लोगों को अच्छी सलहा दी जहां पर लोगों को स्वस्त रहने के लिए क्या उपाय करने चाहिए इसको लेकर भी राजस पारशन ने सभी आमजनता को बताया आपको बता दें मुफ्त प्रकॉशन डोस में आप से कुछी दिन बाकि हैं 30 सितमबर तक मुफ्त प्रकॉशन डोस लगाए जाएंगे जिसके बाद यह अभियान खत्म हो जाएगा ऐसे में सभी लोग कोशिश कर रहें कि आमजनता जादा से जादा इस मुफ्त प्रकॉशन डोस का लाव उठाएं ताजा खपरों के लिए बने रहें डीवी न्यूस में